आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है obtain the formula for the position of an object. तो हमें क्या क्या निकालना है, मैं लिखता भी जा रहा हूँ। हमें पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट निकालना है, ठीक है। Moving with uniform velocity v, मतलब velcipity जो है वो क्या है, यूनिफॉर्म है, यानी कि velcipity v जो है ये हमारे पास एक कांस्टेंट वैल्यू है। चलो ठीक है, अगर velcipity कांस्टेंट होती है तो एक्सेलरेशन मेरे पास जीरो होता है, तो आप मानते हो एक्सेलरेट कर नहीं रही, ठीक है। मैं सारा डेटा यहाँ पे एनालाइज करके लिखता जा रहा हूँ, ठीक है। At time t is equal to t dash, तो मैं क्या निकाल रहा था, position of object moving with velocity v at time t equal to t dash. इसका मतलब ये x मुझे कब निकालना है, एट टाइम t dash, कोई टाइम होगा t dash, मुझे इस पॉइंट पे बताना है। अच्छा, in terms of its position at another time t, किस इसको मुझे किस टर्म्स में आंसर देना है, आंसर देना है मुझे किसी और टर्म्स में कि ये जो एक्स नॉट है ये एट अनदर टाइम टी, किसी और टाइम टी पे इसकी पोजीशन ये रही होगी, तो फिर मुझे बताना है कि टी डैश टाइम पे इसकी पोजीशन ये एक्स होगी, तो इस एक्स को किस रिलेशन से मैं सॉल्व कर सकता हूँ। बेसिकली फॉर्मूला डिराइव करना है, ठीक है। अब सिंस हम लोगों को डिराइव करना है तो हम लोग जो बाय डिफॉल्ट न्यूटन्स इक्वेशंस है उनको इस्तेमाल नहीं करेंगे, पर अगेन वी हम लोग किसका यूज़ कर सकते हैं, हम लोग कैलकुलस का यूज़ कर सकते हैं इसको डिराइव करने के लिए, ठीक है। देखते हैं कैसे करेंगे। तो यार आपको एक बात पता होनी चाहिए, हमें दो इक्वेशंस हैं जो हर जगह फेल, हमें हर जगह काम करती हैं, कहीं फेल नहीं होती। Acceleration is equal to d v by d t, ये पहली इक्वेशन है, और दूसरा velocity is equal to d x by d t, ठीक है। ये दो इक्वेशंस हर जगह काम करती हैं। फिलहाल हमें इसका यूज़ नहीं करना, रीज़न क्या है, एक्सेलरेशन तो जीरो है तो हमें इसकी नीड नहीं है, अभी हम इसको यूज़ नहीं करेंगे, हम इसको यूज़ करते हैं। अब इसको यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करो, देखो तो क्या हो गया, v d t is equal to d x हो गया। अगर मैं दोनों तरफ इंटीग्रेशन लगा दूं तो ये चीज़ सॉल्व हो जाएगी, राइट। यहाँ पे डी टी मतलब यहाँ पे टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट होने वाला है, तो मुझे क्या पता है at time t is equal to t पे उसके पास एक्स नॉट पोजीशन है, तो यहाँ पे स्टार्टिंग टाइम टी है और जिस टाइम पे मुझे निकालना है वो टी डैश है, राइट। दे रखा ना एट टाइम टी डैश हमें बताना था, तो बोल दिया भाई इस टाइम के बारे में हमें पता है, इस टाइम के बारे में हमें निकालना है। जब ये टाइम टी था तो इसका पोजीशन क्या थी, एक्स नॉट थी, राइट। याद करो हमने देखा था एक्स नॉट इसकी पोजीशन है इस टाइम टी पे, और फाइनली इसकी पोजीशन कितनी हो गई, एक्स हो गई, एक्स, और यही एक्स तो हमें निकालना है बेसिकली। इस एक्स को मुझे इसके इन सब के टर्म्स में निकालना चाहिए, ठीक है। तो अब बस सॉल्व करते हैं यार, यहाँ पे v तो कांस्टेंट है, मैंने अभी ऊपर लिखा था, तो v बाहर आ गया, t से लेके t डैश डी टी हो रहा है is equal to integration x naught से लेके x d x। यहाँ पे देखो x की जगह तो वन लिखा हुआ है, यहाँ पे t की जगह वन लिखा है, तो देखो अगर मेरे पास वन है तो वन को मैं इस जगह पे क्या लिख सकता हूँ, t की पावर जीरो भी तो मान सकता हूँ। T की पावर जीरो का इंटीग्रेशन क्या होता है, t की power zero plus one by zero plus one.
बेसिकली टी ही लिखा है, तो इसका इंटीग्रेशन हो गया टी। ध्यान रखना ये टी और ये टी में फिलहाल अंतर है थोड़ा सा, ठीक है। ये इंटीग्रेशन से आया है और ये एक फिक्स वैल्यू है जो मुझे क्वेश्चन ने दी हुई है, ठीक है। तो मैं अभी इसको ना एक ऐसे वन लिख देता हूँ, ध्यान रखना, नहीं मैं इसको वन से डिनोट कर रहा हूँ, अगेन सिर्फ इसीलिए डिनोट कर रहा हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो इन सारे टीज में। और ये गिवन वैल्यू थी टी की और ये टी डैश जिसमें हमें निकालना है, तो ये मैंने लिमिट्स लगा दी, वी बाहर बैठा हुआ है, यहाँ पे देखो इसका वन का वन का इंटीग्रेशन अगेन अब एक्स होगा, क्योंकि यहाँ एक्स की पावर जीरो मान सकता हूँ ना, तो उसका इंटीग्रेशन एक्स होगा, बिल्कुल जैसे इसका निकाला था एक्स नॉट से लेके एक्स के लिए। यहाँ पे पहले पहले क्या डालोगे, अपर लिमिट डालोगे, माइनस लगाओगे, लोअर लिमिट डालोगे, डाल दी। यहाँ पे पहले अपर लिमिट डाला, माइनस लगाया, फिर लोअर लिमिट डाल दिया, कोई बात नहीं, बढ़िया। अच्छा अब तो हो ही गया ऑलमोस्ट क्वेश्चन सॉल्व। ये लिखा है v t dash minus v t is equal to x minus x naught, तो इसको उधर भेज दो, तो x is equal to v t dash minus t plus x naught. ये आ गया मेरे पास इक्वेशन जो मुझे डिराइव करनी थी कि ये टाइम पे ये पोजीशन थी और इस टाइम के लिए हम लोग निकाल रहे हैं। तो आई होप ये क्वेश्चन अब समझ में आ गया होगा सब बच्चों को। ओके।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।